हेलो दोस्तों नमस्कार। अभी की सबसे बड़ी खबर आ रही है जहां पर कनाडा में शरण के लिए खालिस्तान को हथियार बना रहे हैं भारतीय युवा। दोस्तों सबूत के लिए रैलियों में ले रहे हैं सेल्फी। भारत की बढ़ गई चिंता। बता दें भारत से जाकर कनाडा में खालिस्तानी प्रदर्शनों में शामिल हो रहे हैं युवा, एक लालच बन गया सबसे बड़ी वजह। विस्तार से बताएंगे बड़ी खबर दोस्तों। वहीं बताएंगे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी पहुंचे Brunei, crown prince Haji Al Muhtadee Billah ने किया उनका जमकर भारी स्वागत। दोस्तों बताएंगे आजादी के वक्त से दोस्ती, कोरोना काल का भी एहसान, अब भारत की मुराद पूरी करेगा सिंगापुर, दुनिया में बढ़ जाएगी धाक। कैसे दोस्तों सारी जानकारी आपको एक एक करके डिटेल में बताएंगे। बताएंगे क्या वाकई में बांग्लादेश में जल्द लागू होगा शरिया कानून, किसने ये बात उजागर किया है दोस्तों। बस आप वीडियो का अंत तक बने रहेगा। और खबरों में आगे बढ़ने से पहले निरंतर भारत देश में विकास होते हुए देखना चाहते हैं तो वीडियो को लाइक करके, चैनल को सब्सक्राइब करके, बेल आइकन दबा के कमेंट में जय हिंद अवश्य कह दीजिएगा। बात करें पहली बड़ी खबर की, जहां भारत से जाकर कनाडा में खालिस्तानी प्रदर्शनों में शामिल हो रहे हैं युवा, एक लालच बना असली वजह। दरअसल भारत को लगता है कि कनाडा में कुछ भारतीय युवा खालिस्तान समर्थक प्रदर्शनों में भाग ले सकते हैं। विदेश में अपने शरणार्थी दावे को पुख्ता करने के लिए ऐसा कर रहे हैं। भारतीय अधिकारियों ने कनाडा में आयोजित हुई अलगाववादी रैलियों में इस तरह की भागीदारी में वृद्धि देखी है। युवा इन रैलियों में अपनी उपस्थिति दर्ज कराने के लिए सेल्फी लेते हैं। एक वरिष्ठ भारतीय अधिकारी ने बताया है कि ओटावा में देश ने इमिग्रेशन को रोकने के लिए कई उपाय किए हैं। ऐसे में करीब आधा दर्जन इमिग्रेशन फर्म है जो अस्थायी निवास की चाह रखने वाले लोगों को शरण अनुरोध दाखिल करने के लिए खालिस्तान कार्ड खेलने की सलाह दे रही है। ये युवा खुद को खालिस्तान से जोड़कर और भारत में उत्पीड़न की बात कहते हुए कनाडा में शरण मांगते हैं। हिंदुस्तान टाइम्स की रिपोर्ट के मुताबिक खालिस्तान समर्थक रैली में कई युवा तस्वीरें लेते देखे गए, जिनमें से अधिकतर शरण के लिए आवेदन करने के लिए गए थे। इस साल कनाडा में इस तरह के कई प्रदर्शन हुए हैं। हाल ही में टोरंटो और वैंकूवर में झांकियां निकालकर दिलावर बब्बर की शान में कशीदे गढ़े गए, जिसने खुद हमला करके उनतीस साल पहले पंजाब के तत्कालीन मुख्यमंत्री बेअंत सिंह की हत्या की थी। हालांकि इस बात का कोई सबूत नहीं है कि रैली के आयोजकों ने ऐसे लोगों को बुलाया था जो निवास के लिए तस्वीरें लेना चाहते थे। ऐसे में दोस्तों आपको बता दें कि भारत की चिंता क्यों बढ़ रही है। दरअसल नई दिल्ली को अस्थायी निवासियों के यानी टेम्परेरी निवासियों के खालिस्तान कार्ड खेलने पर संदेह इसलिए भी बढ़ गया है क्योंकि नए इस साल भारत से शरण के दावेदारों की संख्या तेजी से बढ़ी है। Immigration refugees and citizenship Canada के आंकड़ों के अनुसार इस साल जनवरी से जून के बीच 16,800 शरण के दावे किए गए हैं, जो 2023 के लिए कुल 11,265 से करीब 50 प्रतिशत ज्यादा है। वाकई में भारत की चिंता बढ़नी तो लाजमी है दोस्तों। वहीं आपको बड़ी खबर बता दें, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पहुंचे Brunei, crown prince Haji Al Muhtadee Billah ने किया उनका भारी मात्रा में स्वागत। जी हां, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी सोमवार को ब्रुनेई पहुंचे। एयरपोर्ट पर क्राउन प्रिंस His royal highness prince Haji Al Muhtadee Billah ने उनका गर्मजोशी से स्वागत किया। प्रधानमंत्री मोदी की इस यात्रा को काफी खास माना जा रहा है क्योंकि भारतीय पीएम की ये पहली द्विपक्षीय यात्रा है। प्रधानमंत्री मोदी जी की ये यात्रा ऐसे वक्त पर हुई जब दोनों देश राजनयिक संबंधों की स्थापना के 40 वर्ष पूरे होने का जश्न मना रहे हैं। बता दें, प्रधानमंत्री मोदी ब्रुनेई की राजधानी बंदर सेरी बेगावान पहुंचे। यहाँ जिस होटल में वे ठहरे हुए हैं वहाँ प्रवासी भारतीयों ने उनका भव्य स्वागत किया। होटल के बाहर मौजूद लोगों ने मोदी मोदी के नारे लगाए। PM Modi मंगलवार की सुबह ब्रुनेई और सिंगापुर की तीन दिन की यात्रा पर रवाना हुए। यात्रा पर रवाना होने से पहले उन्होंने कहा कि ब्रुनेई और सिंगापुर को भारत की एक्ट ईस्ट नीति और हिंद प्रशांत के लिए उसके दृष्टिकोण में महत्वपूर्ण भागीदार करार दिया और कहा कि उनकी यात्रा से दोनों देशों के अलावा बृहद आसियान क्षेत्र के साथ भी भारतीय साझेदारी और मजबूत होगी। जी हाँ, साथ ही आपको बता दें कि आजादी के वक्त से दोस्ती, कोरोना काल का भी एहसान अब भारत की मुराद पूरी करेगा सिंगापुर। वाकई में दुनिया में बढ़ जाएगी धाक। दोस्तों, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ब्रुनेई से वो 4 सितंबर को सिंगापुर जाएंगे। PM Modi ने अपने पहले कार्यकाल में सिंगापुर की यात्रा की थी और अब करीब छह साल बाद वो एक बार फिर से सिंगापुर की यात्रा जाने वाले हैं। सिंगापुर दुनिया भर में भारत का छठा सबसे बड़ा कारोबारी साझेदार है। ये देश प्रत्यक्ष विदेशी निवेश यानी एफडीआई का एक प्रमुख स्रोत है। पिछले ही साल यहाँ से ग्यारह दशमलव सात सात अरब अमेरिकी डॉलर का एफडीआई आया था। ऐसे में प्रधानमंत्री मोदी जी की इस यात्रा से दोनों देशों के बीच संबंध और भी बड़े स्तर पर पहुंचने की उम्मीद जताई जा रही है, क्योंकि दोनों ही देश टेक्नोलॉजी, स्किल डेवलपमेंट और क्षेत्रीय सुरक्षा में सहयोग के लिए के नए रास्ते तलाश रहे हैं। दोस्तों, भारत और सिंगापुर के रिश्ते गुटनिरपेक्ष आंदोलन के समय से ही रहे हैं। अगस्त उन्नीस सौ पैंसठ में सिंगापुर की आजादी के वक्त से ही दोनों देशों के बीच मजबूत दोस्ती रही है। सिंगापुर बनने के महज पंद्रह दिन बाद ही भारत ने इसके साथ औपचारिक रूप से राजनयिक संबंध स्थापित कर लिए थे। ये करने वाला भारत दुनिया का चुनिंदा देशों में से एक था और समय के साथ ये संबंध और मजबूत होता गया है। आज सिंगापुर सिंगापुर है जिसका पासपोर्ट भी सबसे बेस्ट है। दोस्तों, अब ऐसे में देखना ये होगा कि भारत की मुराद पूरी करेगा कि नहीं सिंगापुर। तो वहीं आपको बता दें, गैस पाइपलाइन पर ईरान की आखिरी चेतावनी, अरबों डॉलर के जुर्माने से बचने को शिया मुल्क के आगे गिड़गिड़ाएगा pakistan. जी हां, ईरान ने pakistan की सरकार से साफ कर दिया है कि उसे अब अपने हिस्से में गैस पाइपलाइन प्रोजेक्ट को पूरा करना ही होगा। ऐसा ना करने पर pakistan को अंतर्राष्ट्रीय मध्यस्थता अदालत का सामना करने और अरबों डॉलर का जुर्माना सहने के लिए तैयार रहना चाहिए। ईरान ने pakistan को इसके लिए फाइनल नोटिस दे दिया है। pakistan इस पाइपलाइन को अमेरिकी प्रतिबंधों की वजह से नहीं बना पा रहा है। ऐसे में अब उसके सामने ईरान से और समय मांगने की गुजारिश और कम जुर्माने के लिए बातचीत का विकल्प ही दिखाई दे रहा है। निकेई एशिया की रिपोर्ट के अनुसार तेहरान की pakistan को चेतावनी 1900 किलोमीटर पाइपलाइन पर लंबे समय से चले आ रहे विवाद में नया कदम है। ईरान ने pakistan को सीमा पार गैस पाइपलाइन के अपने खंड को पूरा करने या अरबों डॉलर के जुर्माने का सामना करने के लिए कहा है। ईरान ने कहा है कि उसने पाइपलाइन के साढ़े ग्यारह सौ किलोमीटर लंबे खंड के निर्माण में दो अरब डॉलर का निवेश किया है। तो वहीं आपको बता दें, शेख हसीना के जाते ही खुल गई pakistan की किस्मत, बांग्लादेश ने दे दिया ये ऑफर। दोस्तों।
चार अगस्त को छात्र आंदोलन के बाद बांग्लादेश में हुए सत्ता परिवर्तन से pakistan बेहद खुश है। अपदस्थ प्रधानमंत्री शेख हसीना के कार्यकाल के दौरान दोनों देशों के संबंध खराब बने हुए थे। बांग्लादेश चाहता था कि उन्नीस सौ इकहत्तर के मुक्ति संग्राम के दौरान pakistan की तरफ से किए गए युद्ध अपराधों के लिए वो माफी मांगे, लेकिन pakistan ने इससे इनकार कर दिया था। इस इनकार के बाद दोनों देशों के संबंध और खराब हुए थे। अब जबकि शेख हसीना सरकार का तख्ता पलट हो चुका है और देश में pakistan समर्थक सरकार बनी है, pakistan फूला नहीं समा रहा, यानी कि pakistan का खुशी का ठिकाना ही नहीं है। नोबेल विजेता डॉक्टर मोहम्मद यूनुस के नेतृत्व वाली बांग्लादेश की अंतरिम सरकार भी pakistan के साथ अपने संबंधों में सुधार के लिए कोशिशें करने लगी है। अंतरिम सरकार में सूचना और प्रसारण के सलाहकार नाहिद इस्लाम ने सोमवार को कहा है कि बांग्लादेश प्रशासन pakistan के साथ उन्नीस सौ इकहत्तर के बांग्लादेश मुक्ति संग्राम से जुड़े मुद्दों का समाधान करना चाहता है। छब्बीस वर्षीय छात्र कार्यकर्ता नाहिद इस्लाम शेख हसीना सरकार के पतन का मुख्य चेहरा थे। ढाका में सूत्रों के मुताबिक नाहिद इस्लाम ने सोमवार को बांग्लादेश में pakistan के उच्चायुक्त सैयद अहमद मारूफ से मुलाकात की और कहा कि उनका देश pakistan के साथ लंबे समय से चले आ रहे विवाद को सुलझाना चाहता है। इस्लाम ने कहा कि अवामी लीग उन्नीस सौ इकहत्तर को इतिहास का आखिरी अध्याय मानती थी, यानी शेख हसीना की पार्टी उन्नीस सौ इकहत्तर को इतिहास का आखिरी अध्याय मानती थी। हम हालांकि हम मानते हैं कि इसके आगे भी इतिहास बनता रहा है और आगे भी बनेगा। हम pakistan के साथ उन्नीस सौ इकहत्तर के मुद्दे को हल करना चाहते हैं। यानी वाकई में दोस्तों माना जा रहा है कि शेख हसीना सरकार के गिर जाने के बाद, यूनुस सरकार के बनने के बाद और हो सकता है इसके बाद खालिदा जिया की सरकार बन जाए, लेकिन दोनों के दोनों pakistan समर्थक दिखाई दे रहे हैं, जो कि वाकई में pakistan की किस्मत खोल देगा। लेकिन भारत के लिए बड़े झटके की खबर है ये। लेकिन वहीं आपको ये भी बता दें, बांग्लादेश में जल्द लागू होगा शरिया कानून। जी हां, महिलाओं को नहीं मिलेंगे अधिकार। बता दें तस्लीमा नसरीन ने बहुत बड़ा ये बयान दिया है दोस्तों। कई सालों से भारत में निर्वासित जीवन जी रही बांग्लादेश की लेखिका, कार्यकर्ता और डॉक्टर तस्लीमा नसरीन ने कहा है कि शेख हसीना के प्रधानमंत्री पद से हटने के बाद कट्टरपंथी इस्लामी संगठनों की बढ़ती प्रमुखता का खामियाजा बांग्लादेश की महिलाओं को भुगतना पड़ेगा। उन्हें डर है कि कट्टरपंथी तत्व शरिया कानून लाएंगे और महिलाओं के पास कोई अधिकार नहीं होगा। उन्होंने कहा कि महिलाओं पर इसका सबसे बुरा असर पड़ने की संभावना है। कट्टरपंथी इस्लामवादियों की बढ़ती प्रमुखता शरिया कानून के तहत प्रतिबंध लगाकर और उन्हें नियंत्रित करके महिलाओं के अधिकारों को छीन लेगी। विश्वविद्यालयों ने पहले ही इस्लामी ड्रेस कोड पर आदेश जारी करना शुरू कर दिया है। दोस्तों ऐसे में क्या लगता है आपको, क्या तस्लीमा नसरीन की जो ये बातें हैं क्या वाकई में सच होंगी? क्या वाकई में बांग्लादेश में जल्द से जल्द शरिया कानून लागू होने वाला है? क्या वाकई में महिलाओं को नहीं मिलेंगे कोई भी अधिकार? ये सबसे बड़े सवाल है दोस्तों। तस्लीमा नसरीन ने इन बातों को कह करके बहुत बड़े सवाल खड़े कर दिए हैं। तो वहीं आपको बता दें, चीन रूस के ब्रिक्स में शामिल होना चाहता है नाटो देश तुर्की।
अमेरिकी दुश्मन से क्यों मिल रहे बौखलाए खलीफा एर्दोगन? दोस्तों, नाटो देश तुर्की ने औपचारिक रूप से ब्रिक्स में शामिल होने के लिए अनुरोध किया है। तुर्की दशकों से नाटो का सदस्य है, मेंबर है और पश्चिमी देशों के साथ कंधे से कंधा मिलाकर चल रहा था, लेकिन अब वो अपना वैश्विक प्रभाव बढ़ाना चाहता है। इसी वजह से तुर्की के राष्ट्रपति रेसेप तैयब एर्दोगान पश्चिमी देशों के दुश्मन रूस और चीन के प्रभाव वाले ब्रिक्स से हाथ मिलाना चाहते हैं। खलीफा बनने की कोशिश में लगे एर्दोगन को लग रहा है कि भू राजनीति का केंद्र विकसित अर्थव्यवस्थाओं से दूर जा रहा है। इस वजह से एर्दोगन अब पाला बदलकर चीन और रूस के प्रभाव वाले ब्रिक्स में शामिल होने का ख्वाब देख रहे हैं। तुर्की के राष्ट्रपति के करीबी लोगों ने नाम न बताने की शर्त पर यह जानकारी दी है। वहीं बता दें, असम के सीएम ने नमाज की छुट्टी बंद की तो भड़के मौलाना। Pakistan ने क्या कहा बता दें, असम की सरकार ने विधानसभा में जुम्मे के दिन दो घंटे के लिए मिलने वाले ब्रेक को समाप्त कर दिया है। इससे भारत के मौलाना भड़क गए हैं। मौलानाओं ने सीएम हेमंता बिश्व शर्मा पर इस्लामोफोबिया का आरोप लगाते हुए कहा है कि ये बांटने की राजनीति कर रहे हैं। इस मसले को लेकर अब Pakistan में भी चर्चा तेज हो गई है। Pakistan की प्रसिद्ध यूट्यूबर शैला खान ने भारतीय वकील नाजिया इलाही खान से बात की। शैला खान ने कहा कि असम के सीएम हिमंता बिश्व शर्मा और उत्तर प्रदेश के सीएम Yogi आदित्यनाथ की खबरें Pakistan में अक्सर वायरल होती रहती हैं। Pakistan के लोगों का कहना है कि हिमंता बिश्व शर्मा भी Yogi जी की राह पर चल रहे हैं। Pakistan में कहा जाता है कि Yogi आदित्यनाथ का बुलडोजर सिर्फ मुसलमानों पर ही चलता है। अब असम की विधानसभा में जुम्मे की नमाज के दिन दिए जाने वाले ब्रेक पर रोक लगा दी गई है। तो दोस्तों, नाजिया ने करारा जवाब देते हुए कहा कि jammu की नमाज पर ब्रेक नहीं लगा है, गलत जानकारी न फैलाई जाए। शैला खान के सवालों का जवाब देते हुए नाजिया इलाही खान ने कहा है कि यहाँ ध्यान रखना ये जरूरी है कि जुम्मे की नमाज पर प्रतिबंध नहीं लगाया गया है। विधानसभा में मिलने वाले ब्रेक को सिर्फ समाप्त किया गया है। यदि कोई मुसलमान नमाज पढ़ना चाहता है तो वो जा सकता है। इसके साथ ही ये फैसला विधानसभा के सभी सदस्यों की सहमति पर लिया गया है, इसमें किसी को आपत्ति नहीं है। लेकिन भारत के मौलानाओं को जरूर आपत्ति है जो 10 घंटे टीवी चैनल पर बैठकर डिबेट करते हैं। यानी कि दोस्तों, नाजिया इलाही खान ने करारा जवाब दिया है पाकिस्तानी मौलानाओं को, काजियों को, जो इस मुद्दे पर राजनीति करते हैं। बहरहाल इस पर आपकी क्या राय होगी बताइएगा जरूर। तो वहीं बता दें, गाजा की सुरंग में शवों का ढेर मिलने पर हमास ने कहा बचाने आओगे तो लाशें ही पाओगे। जी हां, नेतन्याहू को अल्टीमेटम। गाजा में पिछले दिनों सुरंग के भीतर मिली इजरायलियों की लाश पर नेतन्याहू और आईडीएफ बदले की आग में उबल रही है। इस बीच हमास आतंकियों ने बंधकों के कत्ल की बात कबूल कर लिया। हमास के अल काजिम ब्रिगेड प्रवक्ता अबू उबैदा ने कहा कि उसने अपने लड़ाकों को बंधकों को संभालने के लिए नए निर्देश जारी किए हैं और अगर इजरायली सेना बंधकों को बचाने के लिए पहुंची तो उनकी मौत का जिम्मेदार इजराइल ही होगा। इस बीच हमास ने मारे गए एक बंधक महिला का वीडियो जारी किया। महिला मौत से पहले अपने माता पिता को आखिरी संदेश दे रही है। तो वहीं आपको बता दें, इजरायलियों की मौत पर बेंजामिन नेतन्याहू भी भड़कते हुए कह दिया है कि मुझे कोई उपदेश ना दे, दरअसल प्रधानमंत्री बेंजामिन नेतन्याहू के युद्ध नीतियों के विरोध में हजारों लोग सड़कों पर उतर आए हैं। नेतन्याहू पर गाजा में संघर्ष विराम का भी दबाव बढ़ता जा रहा है। वहीं अमेरिकी राष्ट्रपति बाइडन ने भी कहा कि उन्हें लगभग 11 महीने की लड़ाई में और अधिक करने की आवश्यकता थी। इसके बाद अब नेतन्याहू भड़क गए। उन्होंने साफ कहा है कि उन्हें कोई ये ना बताए कि क्या करना चाहिए क्या नहीं। रविवार के बड़े पैमाने पर विरोध प्रदर्शनों के बाद अपने पहले सार्वजनिक बयान में नेतन्याहू ने कहा कि वो अपनी मांग पर अड़े रहेंगे कि फिलाडेल्फिया कॉरिडोर पर इजरायल का नियंत्रण रहे। यह मिस्र के साथ गाजा की सीमा पर एक बैंड है, जहां इजरायल का दावा है कि हमास गाजा में हथियारों की तस्करी करता है। हालांकि मिस्र और हमास इससे इनकार करते हैं। ये मांग संघर्ष विराम के समझौते में एक बहुत बड़ी अड़चन के रूप में उभरी है। दोस्तों वहीं आपको बता दें, पाकिस्तानी पायलट भी कमाल के हैं। प्लेन की खिड़की से निकले शीशे करने लगे साफ। वीडियो देखकर लोग ले रहे हैं खूब मजे। दोस्तों pakistan की एक वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो रही है, जिसमें एक वो हवाई जहाज के कॉकपिट के शीशे साफ करते नजर आ रहा है। जैसे आमतौर पर ट्रक ड्राइवर अपने ट्रक के शीशे साफ करते हैं। इस वीडियो को देखकर लोग हैरान भी हैं और मजे भी ले रहे हैं और दिखा रहे हैं pakistan की माली हालत। तो वहीं बता दें, कमला हैरिस भी मेरी तरह सोचती है। जी हां, राष्ट्रपति बाइडन ने बांधे डेमोक्रेटिक कैंडिडेट की तारीफों के पुल, ट्रंप को साथ में घेरा। जी हां, अमेरिकी राष्ट्रपति बाइडन ने सोमवार को लेबर डे पर आयोजित अपनी पहली संयुक्त रैली में उपराष्ट्रपति कमला हैरिस की तारीफ की। उन्होंने कहा कि उपराष्ट्रपति कमला हैरिस एक सशक्त नेता है और संत सरीखा मार्गदर्शन करती है। राष्ट्रपति ने कहा कि वो मजबूत रीढ़ वाली इंसान है और उनके पास संत की तरह एक नैतिक दिशा भी है। इस महिला को पता है कि वो क्या कर रही है और मैं आपसे वादा करता हूं, अगर आप कमला हैरिस को राष्ट्रपति के रूप में चुनते हैं तो यकीन माने अपने भविष्य के लिए आप बेहतरीन शख्सियत का चुनाव करेंगे। तो वहीं राष्ट्रपति बाइडन ने राष्ट्रपति पद के लिए रिपब्लिकन पार्टी के उम्मीदवार डोनाल्ड ट्रंप को श्रम और संघ विरोधी बताया है। उन्होंने कहा कि डोनाल्ड ट्रंप की वजह से ये सब खतरे में है, वो एक झटके में बहुत कुछ खत्म कर सकते हैं। तो दोस्तों वहीं आपको बता दें, हरियाणा से कांग्रेस के साथ गठबंधन में आम आदमी पार्टी ने मांगी 20 सीटें। दोस्तों हरियाणा विधानसभा चुनाव 2024 में आम आदमी पार्टी और कांग्रेस गठबंधन करने जा रही है। खबर है कि आम आदमी पार्टी ने कांग्रेस से 20 सीटें मांगी है। हालांकि अभी सीट बंटवारे पर कोई फैसला नहीं हुआ है। कांग्रेस और आम आदमी पार्टी ने हरियाणा, गुजरात, गोवा, दिल्ली और चंडीगढ़ में मिलकर चुनाव लड़ा था। हरियाणा में एक सीट जीती भी थी। कांग्रेस नेता कुमारी शैलजा समेत कई कांग्रेस व आम आदमी पार्टी के नेता गठबंधन से इनकार कर रहे थे, लेकिन अब गठबंधन की उम्मीद जगी है। इसी बीच ये थी भी की सारी बड़ी खबरें। आपको खबर कैसी लगी दोस्तों बताइएगा जरूर, और वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा के कमेंट में जय हिंद कहना मत भूलिएगा और वीडियो को शेयर कर दीजिएगा जितना ज्यादा हो सके व्हाट्सएप, फेसबुक, ट्विटर पर, ताकि हर कोई अपनी राय रख सके और वीडियो को सपोर्ट कर सके। जय हिंद, जय भारत।